हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका PKR TECH CLASSES में। दोस्तों ये Uttar Pradesh power corporation limited technical grade second का पार्ट तीसरा है, ठीक है। तो हम लोग पार्ट वन एंड पार्ट टू में पचास पचास क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन इसके कवर कर चुके हैं टेक्निकल क्वेश्चन को। अब ये लास्ट के पचास क्वेश्चन और बचे हैं, इनको हम लोग करेंगे। जिसने वो पार्ट वन एंड पार्ट टू नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल PKR TECH CLASSES में जाके उन्हें देख सकता है, ठीक है। और जिसने चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे, लाइक एंड शेयर करें, ठीक दोस्तों। तो देखते हैं क्वेश्चन सेट, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एक सौ एक से। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं जो आपके लिए एग्जामों में काम आएंगे, ठीक है। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कोई अष्ट पोल परिवर्तक मतलब एट पोल अल्टरनेटर सात सौ पचास आर पी एम पर चल रहा है, तो इस अल्टरनेटर की आवृत्ति क्या होगी? तो हम लोग जानते हैं एन एस बराबर होता है एक सौ बीस एफ अपॉन पी, तो एक सौ बीस इंटू एफ निकालना है एंड पी अष्ट पोल मतलब आठ पोल दिए हैं एंड स्पीड जो दी है वो है सात सौ पचास आर पी एम। तो यहाँ से हम लोग निकालेंगे, आठ से अगर हम लोग एक सौ बीस को काटेंगे ये कट जाएगा पंद्रह बार, और पंद्रह को हम लोग पंद्रह से सात सौ पचास को काटेंगे ये कट जाएगा पचास बार। तो जो फ्रिक्वेंसी हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, पचास हर्ट्ज, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इंसुलेशन प्रतिरोध को किसका उपयोग करके मापा जाता है? तो जो इंसुलेशन रेजिस्टेंस होता है उसको हम लोग नापते हैं मैगर का यूज करके, ठीक है। मैगर का यूज इंसुलेशन रेजिस्टेंस को मापने के लिए यूज किया जाता है, हाई रेजिस्टेंस मापने के लिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक अवरोधक पर चांदी वाली पट्टी के लिए, एक रजिस्टर पर चांदी वाली पट्टी के लिए जो टॉलरेंस होता है वो कितना होता है, सहनशीलता टॉलरेंस वो होता है दोस्तों प्लस माइनस टेन परसेंट, ठीक है। जहाँ पे चांदी की पट्टी अगर होगी एक आ, चांदी की पट्टी का बैंड होगा, और अगर वहीं पे गोल्ड की पट्टी का बैंड होता है सोने की, तो उसके लिए जो टॉलरेंस होता है वो होता है दोस्तों क्या, प्लस माइनस फाइव परसेंट, ठीक है। उसके लिए प्लस माइनस फाइव परसेंट होता है। एंड अगर बिना आ, बिना कोई बैंड के होगी, विदाउट कोई बैंड होगा, कोई कलर नहीं होगा, तो वहाँ पे जो टॉलरेंस होगा वो होता है दोस्तों प्लस माइनस बीस परसेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किलोवाट आवर मीटर जो एनर्जी मीटर है वो किस प्रकार का मीटर होता है एक प्रकार का, तो वो होता है दोस्तों एकीकृत प्रकार का उपकरण, जिसको हम लोग बोलते हैं इंटीग्रेटिंग टाइप, ठीक है। इंटीग्रेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है किलोवाट आवर मीटर। अगला क्वेश्चन, हाफ वेव रेक्टिफायर की जो इफिशियंसी होती है वो कितनी होती है? तो हाफ वेव रेक्टिफायर होता है उसकी इफिशियंसी होती है दोस्तों फोर्टी पॉइंट सिक्स परसेंट, ठीक है। एंड जो फुल वेव रेक्टिफायर होता है उसकी इफिशियंसी होती है eighty point eighty one percent, eighty point या एट्टी वन परसेंट के समथिंग होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर को के रूप में भी जाना जाता है। जो अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होता है उसको हम लोग रेजिडुअल या अवशेष करंट सर्किट ब्रेकर भी कहते हैं, ठीक है। मतलब कुछ बची हुई करंट को फ्लो करने के लिए जो भूरिसाव या अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होता है उसको हम लोग अवशेष करंट सर्किट ब्रेकर भी बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन, किसी ट्रांसफार्मर के डीसी सप्लाई से जुड़े होने पर क्या होता है? तो अगर ट्रांसफार्मर में हम लोग अगर डीसी सप्लाई दे देते हैं, ठीक है, अगर उसकी हम लोग डीसी सप्लाई देंगे तो उसकी डीसी सप्लाई कहाँ देंगे, प्राइमरी वाइंडिंग में। तो जब डीसी सप्लाई प्राइमरी वाइंडिंग में दे देते हैं हम लोग तो क्या होता है कि उसकी जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है वो जल जाती है। तो क्यों जल जाती है? क्योंकि दोस्तों जो ट्रांसफार्मर होता है वो हमारा म्यूचुअल इंडक्शन पर काम करता है, ठीक है। तो जब हम लोग इसमें डीसी सप्लाई देते हैं तो जो प्राइमरी वाइंडिंग में जो फ्लक्स होता है वो वो म्यूचुअल इंडक्शन उसमें नहीं जनरेट होता है। क्या होता है तो उससे जो प्राइमरी में जो लिंकेज होता है फ्लक्स फ्लक्स लिंक नहीं होता है सेकेंडरी में, तो इस तरह से जो प्राइमरी में करंट होती है उसका मान बढ़ता जाता है, इससे जो हीट होती है वो जनरेट होती चली जाती है। और एक कंडीशन ऐसी आती है कि जो कंटिन्यू अगर डीसी सोर्स से जुड़ा रहा तो जो प्राइमरी वाइंडिंग है वो जल जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर एक होता है, पोटेंशियल मतलब पीटी ट्रांसफार्मर एक होता है किस प्रकार का? तो जो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर होता है वो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है, जो हाई वोल्टेज मेजर करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है, कि हाई वोल्टेज मेजरमेंट के लिए हम लोग पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं। तो जो हाई वोल्टेज ट्रांसफार्मर को लो वोल्टेज लो वोल्टेज की रेंज में मेजर करते हैं, ठीक है। एंड जो सीटी होता है वो एक प्रकार का स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है जो हाई करंट को लो रेंज की करंट में मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन, अर्थ रेजिस्टेंस को किसके द्वारा मापा जा सकता है? तो जो अर्थ रेजिस्टेंस होता है उसको हम लोग अर्थ टेस्टर से इस्तेमाल करते हैं उसका भू प्रतिरोध मापने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आमतौर पर संकेंद्री या कंसेंट्रिक वाइंडिंग का उपयोग किसमें किया जाता है जनरली? तो ये उपयोग दोस्तों जनरली जो कंसेंट्रिक वाइंडिंग होती है सिंगल फेज इंडक्शन मोटरों में ज़्यादातर यूज की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी पावर सब सर्किट में अधिकतम भार है जो लोड है वो किससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए? तो जो मैक्सिमम लोड होता है पावर सर्किट में वो होता है दोस्तों तीन हज़ार वाट, ठीक है, तीन हज़ार वाट से ज़्यादा लोड नहीं होना चाहिए। एंड जो पॉइंट होते हैं इसमें दो पॉइंट से मैक्सिमम पॉइंट नहीं हो सकते हैं, ठीक है, ये पावर सर्किट की होती है बात। एंड अगर यहीं पे लाइट फैन सर्किट की बात होती है तो उसके लिए जो अधिकतम भार होता है वो होता है दोस्तों आठ सौ वाट। एंड जो पॉइंट होते हैं वो हो सकते हैं टेन, ठीक है, टेन पॉइंट से ज़्यादा नहीं होने चाहिए एंड आठ सौ वाट से ज़्यादा लोड नहीं होगा लाइट फैन सर्किट में। अगला क्वेश्चन, फाइव एच पी तक थ्री फेज चार सौ पचास वोल्ट पचास hertz squirrel cage induction motor के उपयोग से शुरू किया जा सकता है, किसके उपयोग से? तो जो फाइव एच पी की मोटर है उसको दोस्तों D O L starter, direct online starter से हम लोग यूज कर सकते हैं उसको स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी डीसी मोटर की दिशा के द्वारा बदली जा सकती है। तो जो डीसी मोटर की जो रोटेशन की दिशा है उसको हम लोग फील्ड वाइंडिंग या फील्ड वाइंडिंग या आर्मेचर वाइंडिंग किसी एक के टर्मिनल अगर बदल दें हम लोग आपस में तो हम लोग इसकी दिशा बदल सकते हैं। क्या है तो प्रत्यावर्ती फील्ड या आर्मेचर में किसी एक की जो संयोजन है उनको बदल देंगे तो उससे दिशा बदल जाएगी मोटर की।
अगला क्वेश्चन, बिना लोड के डीसी सीरीज वाले मोटर को नहीं चलाना चाहिए, क्योंकि डीसी सीरीज मोटर को विदाउट लोड नहीं चलाते हैं, क्योंकि जो इसकी स्पीड होती है वो खतरनाक सीमा तक बढ़ जाएगी, मतलब हाई स्पीड से चलने लगती है, ठीक है, इसलिए डीसी सीरीज मोटर को विदाउट लोड के नहीं चलाया जाता। अगला क्वेश्चन, किसी भू इलेक्ट्रोड से एक भवन की दूरी से कम नहीं होनी चाहिए, तो जो भू इलेक्ट्रोड है उसकी दूरी कम से कम कितनी नहीं होनी चाहिए किसी भवन से, तो वो होती है दोस्तों डेढ़ मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, स्थायी चुंबक बनाने के लिए उपयोगी सामग्री है, मतलब परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए कौन सी सामग्री का यूज करते हैं, तो वो होता है दोस्तों कार्बन स्टील, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पश्च अंतराल या बैक पिच शब्द आमतौर पर किस संबंध में प्रयुक्त होता है, तो जो बैक पिच होती है वो दोस्तों डीसी आर्मेचर वाइंडिंग के संदर्भ में प्रयुक्त होता है, ठीक है। Back pitch, front pitch and resultant pitch. अगला क्वेश्चन, आईएसआई के नियमों के अनुसार किसी लाइटिंग सर्किट में मैक्सिमम लोड किससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो ये दोस्तों अभी पिछले क्वेश्चन में चर्चा की कि 800 वाट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एंड इसमें पॉइंट कितने होने चाहिए, इसमें मैक्सिमम 10 पॉइंट हो सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, संकीर्ण जगहों में काम करने के लिए किस प्रकार के प्लायर्स का उपयोग किया जाता है, मतलब सक्रिय जगहों पर, तो ये होते हैं दोस्तों नोकदार, लंबे नोकदार प्लायर, जिनको नोज प्लायर भी बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पूर्ण अंतराल वाइंडिंग में, फुल पिच वाइंडिंग में क्या होता है, तो फुल पिच वाइंडिंग में दोस्तों होता है कि जो coil span equal to pole अंतराल के बराबर हो जाता है, मतलब pole pitch equal to coil pitch हो जाती है, ठीक है। ये फुल, फुल वाइंडिंग, फुल अंतराल वाइंडिंग में होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि बुकहोल्ज रिले का उपयोग आमतौर पर उपकरण की सुरक्षा के रूप में के लिए किया जाता है, किसकी सुरक्षा के लिए, जो बुकहोल्ज रिले है वो आमतौर पर ट्रांसफार्मर की सुरक्षा के लिए उपयोग किया जाता है। एंड जो बुकहोल्ज रिले है वो oil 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 field transformer में यूज किया जाता है, ठीक है। ऑयल कूल्ड ट्रांसफार्मर में बुकहोल्ज रिले का यूज करते हैं। और जो रिले होती है बुकहोल्ज रिले वो ट्रांसफार्मर टैंक एंड कंजर्वेटर के बीच में जुड़ी होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन से विषम चुंबकीय सामग्रियों के उदाहरण हैं? विषम चुंबकीय मतलब डायामैग्नेटिक मटेरियल, ऐसे मटेरियल जो चुंबक से आकर्षित नहीं होते हैं, ठीक है। तो वो कौन से सामग्री उदाहरण है सामग्रियों को, ये दोस्तों देखेंगे सोना, तांबा एंड सीसा, ठीक है। ये जो तीन मटेरियल हैं ये चुंबक से आकर्षित नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन कि घरेलू मिक्सर की निर्धारित शक्ति है, जो घरेलू मिक्सर होता है मिक्सर ग्राइंडर, उसकी जो निर्धारित शक्ति होती है वो होती है दोस्तों 100 से 600 वाट के आसपास। एंड जो इसकी जो इसमें जो मोटर यूज होती है वो होती है दोस्तों यूनिवर्सल मोटर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, किसी एसी सर्किट में पूर्ण प्रतिरोध को क्या कहा जाता है? तो एसी सर्किट में क्या होता है दोस्तों कि एसी सर्किट में आर भी होता है, एक्स एल, एक्स सी, ठीक है, ये सब होते हैं। तो जो पूर्ण प्रतिरोध होता है उसको कहते हैं प्रतिबाधा, मतलब इंपीडेंस। जो जेड बराबर होता है क्या, under root R square plus XL difference X C, ठीक है, जिसका भी मान ज़्यादा होगा उससे हम लोग उसको घटा देते हैं। अगर एक्सएल का मान ज़्यादा है तो एक्सएल माइनस एक्स सी करेंगे, अगर एक्स सी का मान ज़्यादा है तो एक्स सी माइनस एक्सएल करेंगे, ठीक है। तो इसको जो होता है जेड को, जेड को बोलते हैं प्रतिबाधा। अगला क्वेश्चन, क्या एक ऐसा ट्रांसफार्मर जिसमें कोई हानि नहीं होती उसे क्या कहा जाता है? तो ऐसे ट्रांसफार्मर को जिसमें कोई भी हानि नहीं होगी उसे कहते हैं दोस्तों आइडियल ट्रांसफार्मर, ठीक है, आइडियल ट्रांसफार्मर। एंड इसका जो आइडियल ट्रांसफार्मर होता है इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें E two upon E one equal to N two upon N one equal to I one upon I two, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन विद्युत रोधी है? इनमें से कौन सा जो है वो विद्युत रोधी है? तो इसमें फाइबर जो है वो विद्युत रोधी होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत में बिजली की प्रचालन आवृत्ति है, तो जो भारत में बिजली की प्रचालन आवृत्ति है वो है दोस्तों पचास हर्ट्ज। एंड अमेरिका में जो है दोस्तों, तो अमेरिका में सिक्सटी हर्ट्ज यूज होती है फ्रिक्वेंसी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, थ्री फेज वाले स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर में जो स्टार्टिंग करंट होती है वो दोस्तों काफ़ी हाई होती है, वो होती है निर्धारित करंट से पाँच से छः गुना, इसीलिए हम लोग दोस्तों स्टार्टर्स का यूज करते हैं, ठीक है, जो, आ, जो स्टार्टिंग करंट होती है उसको रिड्यूस करने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सीआरओ का पूर्ण रूप क्या है? सीआरओ का फुल फॉर्म होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसका अर्थिंग की दृष्टि से महत्व है कि भूयोजन क्यों करना चाहिए? तो ये दोस्तों होता है मानव जीवन और उपकरणों के बचाव के लिए, ठीक है। तो भूयोजन करने से जो लीकेज करंट का मान होता है वो डायरेक्टली अर्थ होने से ज़मीन पर फ्लो हो जाता है, ठीक है, उससे मानव और जो उपकरण है उनका बचाव किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, किस प्रकार की वाइंडिंग में कॉइलें एक दूसरे के साथ परस्पर छादी होती हैं? तो ये होती है दोस्तों चैन वाइंडिंग, ठीक है, जिसमें जो कॉइलें होती हैं एक दूसरे के ऊपर मतलब प्रच्छादित होती हुई की जाती है। जो कॉइल वाइंडिंग कॉइलें होती हैं एक दूसरे के ऊपर प्रच्छादित होती हैं चैन वाइंडिंग में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किसी इलेक्ट्रिक बूस्टर के लिए किस प्रकार के जनरेटर का उपयोग किया जाना चाहिए? तो ये इलेक्ट्रिक बूस्टर के लिए दोस्तों आमतौर पर हम लोग सीरीज जनरेटर का यूज करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इलेक्ट्रोलाइसिस से संबंधित फैराडे के पहले नियम को के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। तो जो फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्ने इलेक्ट्रोलिसिस दिए थे, फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस, तो उसका उसने दो लॉ दिए थे। तो उसका जो फर्स्ट लॉ है वो क्या होता है दोस्तों, वो होता है M is directly proportional to Q, ठीक है। जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है वो उसकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसकी क्वांटिटी के, ठीक है, इलेक्ट्रिक क्वांटिटी के। तो यहाँ पे जब एम बराबर हम लोग क्या करते हैं, जेड क्यू, ठीक है। जो प्रोपोर्शनलिटी कॉन्ट्रैक्ट हटाते हैं वहाँ से जेड आ जाता है, एंड क्यू बराबर यहाँ पे जो आई टी दिया है तो क्यू बराबर आई टी रख देते हैं, तो एम बराबर आ जाता है जेड आई टी, ठीक है। ये फैराडे ने पहला नियम दिया था। एंड जो फैराडे का दूसरा नियम था वो क्या था, वो था सेकंड लॉ, वो था दोस्तों M is directly proportional to E, ठीक है। तो क्या था कि जो उसमें सब्सटेंस लिबरेटेड है या डिपॉजिटेड डिपॉजिटेड है वो प्रोपोर्शनल होगा उसके केमिकल इक्विवेलेंट्स के, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आईएसआई के नियमों के अनुसार छत के किसी पंखे की ऊंचाई जो है कितनी रखनी चाहिए? तो फर्श से कह रहे हैं कि फर्श से जो पंखे की ऊंचाई होगी वो रखी जानी चाहिए लगभग 2.75 मीटर के आसपास, ठीक है। ये मिनिमम ऊंचाई होती है। एंड जो सीलिंग से मतलब छत से जो पंखे की ऊंचाई मतलब इसकी नीचाई होती है सीलिंग से पंखे की, वो होती है दोस्तों 0.5 मीटर, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन, पीवीसी का सही पूर्ण रूप है, तो जो पीवीसी होता है उसका फुल फॉर्म होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड। अगला क्वेश्चन, किसी ट्यूबलाइट में चोक लगाने का उद्देश्य होता है, तो ट्यूबलाइट में जो हम लोग चोक लगाते हैं उसका मेन उद्देश्य होता है जो स्टार्टिंग करंट या करंट होती है उसको सीमित करना, ठीक है, समुचित मात्रा में करंट को सीमित करना। अगला क्वेश्चन, एक डीसी जनरेटर में जो अधिकतम इफिशियंसी होगी तब कब होती है? जो मैक्सिमम इफिशियंसी वो होती है दोस्तों जब वेरिएबल लॉसेस इक्वल टू हो जाते हैं कांस्टेंट लॉसेस के, ठीक है, variable losses equal to constant losses होते हैं तब डीसी जनरेटर की जो इफिशियंसी होती है वो मैक्सिमम होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ओम का नियम बताता है कि जो ओम का नियम होता है क्या होता है कि मतलब जो भौतिक अवस्थाएं हैं ताप, दाब एंड आयतन, इन सब चीज़ों को कांस्टेंट मानते हुए जो वी होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट के, ठीक है, V is directly proportional I। तो जब हम लोग यहाँ प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आते हैं तब आता है आर, तो वी बराबर I R, ये होता है ओम का नियम। अगला क्वेश्चन, एक कार्बन प्रतिरोधक पर रंगों का कोड इस प्रकार है, पहले लाल, फिर पीला, फिर भूरा और अंत में सिल्वर। इससे प्रतिरोध का मान क्या होगा? तो जो कलर कोडिंग होती है तो वो होती है दोस्तों क्या, ये B V Roy G B V G W, ठीक है, इस तरह से होती है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है रेड, तो यहाँ पे जो कोडिंग होती है zero one two three four इस तरह से। तो क्या कह रहा है, पहले लाल, लाल का कोड कितना टू, एंड इसके बाद फिर क्या है पीला येलो फोर इंटू ब्राउन भूरा मतलब वन, ठीक है। एंड जो ला, लास्ट होता कलर यहाँ पे एक बार भूरा और होगा, ठीक है। तो क्या होगा, ये अगर ये इंग्लिश में होता क्वेश्चन तो इसमें ज़रूर एक बार ब्राउन एक बार और होता, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार और भूरा होगा तो क्या हो जाएगा, जो लास्ट बैंड होता है उसमें हम लोग दस की घात के रूप में लिखते हैं। तो भूरा का कोड कितना है वन, तो दस की घात एक, तो इस तरह से ये हो जाएगा दो सौ इकतालीस into ten to the power one का मतलब वन, ठीक है। तो दो सौ इकतालीस दस का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस दस। और लास्ट में जो कोड है वो क्या है, सॉरी बैंड वो कौन सा है, वो है सिल्वर, मतलब चांदी। तो चांदी का जो टॉलरेंस होता है वो होता है प्लस माइनस टेन परसेंट। तो इसका जो कोड हो जाएगा, जो इसका रेजिस्टेंस हो जाएगा वो हो जाएगा चौबीस दस प्लस माइनस टेन परसेंट, ठीक। और यहीं पर अगर अंत में जो सिल्वर की जगह अगर गोल्ड होता बैंड, तो बैंड गोल्ड बैंड का जो टॉलरेंस होता है वो प्लस माइनस फाइव पर होता है percent. And without without band के क्या होता है, प्लस माइनस बीस परसेंट टॉलरेंस। अगला क्वेश्चन, एक अल्टरनेटर में किसी प्रेरित ईएमएफ की आवृत्ति क्या होती है? तो हम लोग जानते हैं एन एस बराबर होता है एक सौ बीस एफ अपॉन पी। तो एफ बराबर क्या निकलेगा, N P by one twenty, तो क्या होगा, P N by one twenty. अगला क्वेश्चन, किसी सीरीज परिपथ में या श्रृंखला परिपथ में कुल प्रतिरोध की गणना किसके द्वारा की जाती है? तो सीरीज में जो प्रतिरोध जुड़ते हैं वो कैसे जुड़ते हैं, आर इक्विवेलेंट बराबर, अगर सीरीज में हो गए तो R one plus R two plus R three, इस तरह से जुड़ते चले जाते हैं, ठीक है। एंड पैरेलल में कैसे जुड़ते हैं, पैरेलल में जुड़ते हैं वन अपॉन के आर इक्विवेलेंट बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, इस तरह से, ठीक है। अगला क्वेश्चन, विद्युत आग में मतलब इलेक्ट्रिक फायर में किस प्रकार के अग्निशामक यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो ये दोस्तों होते हैं हेलोन या सीटीसी टाइप के अग्निशामक, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कौन सा ऑसिलेटर ज़्यादा स्थिर होता है? तो इनमें से जो क्रिस्टल कंट्रोल ऑसिलेटर होता है वो सबसे ज़्यादा स्थिर होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि विद्युत कार्य के लिए किस तरह के जूतों का उपयोग किया जाता है? तो जो इलेक्ट्रिक वर्क होता है उसके लिए दोस्तों मोटे रबड़ वाले चमड़े के जूतों का यूज किया जाता है जो इंसुलेशन का कार्य करते हों, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इंडक्शन मोटर के सिंक्रोनस स्पीड और रियल स्पीड के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है? तो क्या होता है, N S minus N R के बीच की जो रोटर स्पीड वो रियल स्पीड होती है, तो इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों स्लिप, ठीक है, विचलन, फिसलन या स्लिप। अगला क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर कोर को लेमिनेट क्यों किया जाता है? तो जो ट्रांसफार्मर की कोर होती है दोस्तों तो उसको लेमिनेट किया जाता है दोस्तों ईडी करंट से हानि को रोकने के लिए, ठीक है। जो ईडी करंट होती है अगर लेमिनेट कर देते हैं तो ईडी करंट का मान कम हो जाता है, ठीक है, उससे जो होने वाली लॉसेस हैं तो वो भी कम हो जाएंगी। अगला क्वेश्चन, जर्मेनियम और सिलिकॉन होते हैं, तो जर्मेनियम और सिलिकॉन होते हैं दोस्तों सेमी कंडक्टर्स, ठीक है। इनकी जो लास्ट ऑर्बिट होती है उस लास्ट ऑर्बिट में होते हैं फोर इलेक्ट्रॉन। अगला क्वेश्चन, एक सभा कक्ष में निम्नलिखित संस्थापन करने की आवश्यकता है, क्या क्या? सिक्स एम्पियर के तीन पिन वाले आठ सॉकेट एंड चालीस वाट वाली दस ट्यूबलाइटें, दस सीलिंग पंखे और पाँच एग्जॉस्ट फैन। तो सर्किटों की संख्या मतलब कितने सर्किटों की संख्या की ज़रूरत पड़ेगी? तो चूंकि ये लाइट फैन सर्किट है तो लाइट फैन सर्किट में दोस्तों हम लोग जानते हैं क्या होता है कि लाइट फैन सर्किट में जो मैक्सिमम जो मिनिमम लोड हो सकता है, जो मैक्सिमम लोड हो सकता है वो हो सकता है दोस्तों आठ सौ वाट, ठीक है, आठ सौ वाट से ज़्यादा लोड नहीं हो सकता। एंड जो पॉइंट होते हैं वो पॉइंट हो सकते हैं दोस्तों टेन पॉइंट हो सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग पॉइंट गिनेंगे तो देखेंगे कि सिक्स एम्पियर के तीन पिन वाले आठ सॉकेट, तो आठ पॉइंट ये हो गए। इसके बाद चालीस वाट वाली दस ट्यूबलाइट, तो दस पॉइंट ये, एंड दस सीलिंग फैन एंड पाँच एग्जॉस्ट फैन, तो टोटल कितने पॉइंट बनेंगे, आठ पाँच तेरह एक दो एक तीन, तैंतीस पॉइंट बनेंगे टोटल। तो लाइट फैन सर्किट होता है कि एक जो सर्किट होगा तो एक सर्किट में कितने टोटल पॉइंट हो सकते हैं, वो हो सकते हैं टेन। तो टेन पॉइंट का एक सर्किट, टेन पॉइंट का दो, टेन पॉइंट का तीन, तो तीस पॉइंट हो गए। अब बचे कितने, थ्री पॉइंट, तो थ्री पॉइंट का एक और सर्किट बन जाएगा। तो इस तरह से जो टोटल सब सर्किट हो जाएंगे तो वो हो जाएंगे फोर। टोटल सब सर्किट की संख्या हो जाएगी, वो हो जाएगी फोर। अगला क्वेश्चन, क्लिप ऑन मीटर है। जो क्लिप ऑन मीटर होता है वो एक प्रकार का करंट ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है, जो करंट को मापने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार का होता है क्लिप ऑन मीटर, ठीक है, इस तरह से बना होता है, ठीक है। एंड यहाँ पे एक स्विच लगा होता है इस तरह से। तो हम लोग इसको किसी वायर में ये यहाँ से खोल दिया जाता है, इसको दबाते हैं तो ये अंदर बाहर खुल जाता है। तो इसके अंदर हम लोग कंडक्टर को डाल के लाइव वायर में करंट माप लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक इंडक्शन मोटर में यदि पोल की संख्या दुगनी हो जाती है तो गति क्या होगी। तो जो स्पीड होती है एन एस बराबर एक सौ बीस एफ अपॉन पी, अगर पोल को हम लोग दुगना कर देंगे जो स्पीड होती है वो हो जाएगी आधी, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा UPPCL TG grade second का प्रैक्टिस सेट का सॉल्यूशन, ठीक है, पेपर का सॉल्यूशन सॉरी, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों ने एक पेपर सेट को सॉल्व कर लिया। इसी तरह से अब अगले पेपर सेट को भी सॉल्व करेंगे तीन पार्ट में। तो जो भी हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल PKR TECH CLASSES को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, ठीक है दोस्तों। और जिसने अभी वीडियो नहीं देखे हैं पार्ट वन एंड पार्ट टू, इनको चैनल पर जाके देख सकता है, ठीक है।